सब्सक्राइब कीजे वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहीगा आपका दिन, सुर्वात करते हैं आज के सुवेचार सी बुरा वक्त बता कर नहीं आता, लेकिन बहुत कुछ सिखा कर जाता है, गलत लोगों की जीत, उसे वक्त तै हो जाती है, जब सही लोग चुप हो जाती हैं, हम सभी के पास समान प्रतीभा नहीं हैं, लेकिन हमारे पास समान आउशर हैं, अपने प्रतीभा को विक्षित करन के लिए आज का पंचांग 26 वरवरी 2020 दीन बुद्धुवर फागुनमास के शुक्लपक्ष की त्रीतिय तिथी सुबा चार बचकर बारा मिलट तक रहेगी इसके उप्रान चतूर्थी तिथी प्रारम हो जाएगी उत्तर भाद्रपद नामक नक्षात्र रात्री दस बचकर आ आज का राहुकाल अर्थात और सुपसमे दो पहर बारा बचकर चोदा मिलट से एक बचकर चालिस मिलट तक रहेगा आज का कोई अभी जीत महुरत नहीं है अगर आज आप सुप काम करने जा रहे हैं तो कल केले टाल दी आज चिंद्रमा मीर रासी पर संचार करेगी और करने रासी 26 फरवरी 2020 देन बुद्धवार आपके आसपस कोई आपको वेर्थे के पावर गेम में उलजाने की कोशिश करेगा इससे बचने का रास्ता यही है कि आप खुद पर नियंतर रखकर ठंडे दिमाग से काम ले और किसे और के चालों का सिकार ना बने इससे आप व चौधान रहेंगे तो बहुत सुन्दर और चिंता मुक्त दिन गुजार सकते हैं पूरी तरह से सक्रिया होने की इन दिनों शंभावना है खुब सारी उर्शा के कारण या शंभाव होगा जिससे आप खुश रहेंगी धन के व्रिद्धी होगी आर्थिक जीवन में खुश नए शुरुआत के लिए बहतर आशा दे सकता है अच बिजनेस के लिए काफे अच्छा दिन रह सकता है करियर या जॉब से जुड़े कुछ ने ओफर आपके सामने आ सकते हैं अच्छा के साम सुकून और राहत भरी हो सकती है जो आपको नए उर्शा से भर देगी वहन चल जाने या दोड़ने में शौधानी रखें कार्स का संकेत है कि आपको कुछ शोट लग सकती है शौधानिया यदि आप उच्छ सिक्छा पार्थ करम के लिए अध्यान कर रही हैं तो तो अपने विशय पर नियंतरन हाशिल करें कई बर आप अपनी उर्जा में कुछ कमी मैस अध्यान के लक्षों में बाधाएं आ सकती है लव लैफ की बात करें तू अच्छा आपके पार्टनर काफी तनाओं में होंगे और उन्हें समालने के लिए आपको अपनी सारी शमच और सारी अनुभूती काम में लानी होगी वह अपनी निरासा आप पर निकाल सकते हैं अ आपको अपने पार्टनर को सम्हालने के लिए को समय तक अपनी भावनाओं को काबू में रखना होगा करियर की बात करें तू आपको आज आपके कार्य छेत्र में एक मुल्यवान सुझो किसी निकट वैक्ति जो आपके हिरदय के पास हूँ उससे मिल सकता है अगर आप उस आना है और गंभीरता से भले और बुरे के बारे में सोचना है कि किस दिसा में आपका नौकरी या कारे छेत्र जा रहा है विवेक पूर्ण तरीके से अपने कारे छेत्र के बारे में सोचना समय की प्राथमिकता है सेहत की बात करें तू आज के दिन आपकी सेहत के लिहास से काफी अच्छा है हाले कि कुछ अधिक सोचने के कारण आपको तनाव हो सकता है जिससे आपकी सेहत पर नकरात्मक प्रभाव पर सकता है आप इस बात पर ध्यान देंगे कि ऐसा किस प्रकार से हो रहा है जिससे आप तनाव से बच पाएंगे आपको यह समझना हो गए कि आपक सेहत आपकी अपने हाथों में हैं आज का उपाए आज आप गड़े जी को मुंग के लड़ूओं का भोग चड़ हैं दोस्तों वीडियो को लैक शेयर करना ना भूलिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में आपका दें शुबहू